हमारे साथ आज सुधीर राज सिंग जी है आज 23 सेप्टेम्बर 2018 है आईए उनसे जानते हैं कि बावा साथ डॉक्टर भीमराव अम्बीटकर जी के 101 विक संकब दिवस की क्या मैत्व है तो सुधीर राज सिंग जी बताइए हमें बावा साथ डॉक्टर भीमराव अम्बीटकर जी ने 23 सेप्टेम्बर 1917 के दिन एक संकल्प लिया एक अधिठान किया कि जो समस्या उनके साथ आई वो अब उसको जड़ से उखाड फैंकेंगे लगबग 26 साल पाँच महिने की उम्र का एक नौजवान जो हमारे डॉक्टर भीमराव अम्बीटकर जी पाँच साले चार चार साल तक वो इंग्लेंड और अमरीका में रहे और वहाँ उन्होंने बहुत गहन अधिन किया दुनिया को समझा और एक समता का वातावरण वहाँ उन्होंने व्यतित किया उससे पहले वो 1913 में बडोदरा यानि जो आज का बडोदा है वहाँ आये थे और लेफटनेंट की नौकरी वहाँ उन्होंने की थी वहाँ से वो स्कॉलर्शिप लेके चात्रबरती वजीफा लेके और विदेश पढ़ने गए पहले अमरीका गए अब फिर वहाँ से लंदन गए तो लोटके आने के बाद में क्योंकि एक करार था एक एग्रिमेंट था वहाँ के जो नरेश थे सियाजी गायकवाड़ जी के साथ में तो बावा साब अपने रिन को चुकता करने के लिए अपने भाई के साथ में जो बड़ोदरा का रेलवे इस्टेसन पुराना वाला है वहाँ उतरते हैं और लेटर के नुसार महाँ पर पत्र के नुसार महाँ पर उनकी आगवाई के लिए कुछ लोग आने थे जो उनकी लिए रहने खाने की वेबस्तावी करते हैं उनको लेके भी आते हैं क्योंकि एक डिफेंस सेक्रेटरी का पद बहुत उंचा पद होता है सेना का सचिव यानि सेना जिसके पूरे कंट्रोल में रहती है मगर वहाँ कोई नहीं आया और रहने कोई वेबस्ता नहीं हुई उनको रेलवे स्टेसन पे बगीचे में दो दिन रहना पड़ा मकान नहीं मिला तो जहां भी मकान लेने जाते थे उनसे पूर्चते थे कि आप कौन है वो सीदे-सीदे कहते थे मैं हिंदू हूँ आप मुझे मकान दीजिए मगर उसके बाद वो कहते थे कि आप की जाती क्या है और जाती सुनके मकान को नहीं देते थे एक अनुवाब उनको और भी हुआ कि ये जो बीमारी है ये खाली हिंदूओं में ही नहीं है क्योंकि हिंदू होने के नाते हिंदू को मकान देना चाहिए था मगर और भी जो धम के लोग थे और भी जो धर्मों के लोग थे उन्होंने भी उनको मकान नहीं दिया वहाँ असर इस जाती का वहाँ भी था तो वो बहुत परशान हुए, उन्होंने वो लिख्षत में सारी बाते ज्याजी कायक वार थे, उनको बताई, लिख्षत में दीँ उन्होंने दीवान को कहा कि आप व्यश्था कीजिए। जो दिवान थे और उन्होंने भी हाथ खड़े कर दिये क्योंकि जाती के आगे वो भी मजबूर हो गए और मकान की उपलबता नहीं हो पाई फिर वो बापस आगे बापस आने के बाद में उन्होंने बहुत ज़्यादा परिशान होने के बाद मैं अपने एक दोस्त को कहा दोस्त ने एक क्रिश्टन फैमिली के लिए लेटर लिखा जब क्रिश्टन फैमिली के लिए लेटर लिखा तो उसने भी हाथ खड़े कर दिये उसने कहा कि मेरी पत्रनी हाला की Christian है मगर वो ब्रहमनी जो रूल है उनको छुआ छूद को मानती है इसलिए मैं आप ही सहायता नहीं कर सकता तो बावा साहब ने स्याजी राव गायक वाड़ जी से पत्र लिखा और उनसे कहा कि आप मुझे रिड़न मुक्त कर दें क्योंकि मैं काम करना चाहता हूँ मगर काम करने के अलावा मुझे जो यहां रहने खाने की वेवस्ता है वो नहीं हो पा रही है और प्रिशासन भी इसको नहीं करवा पा रहा है इस परकार उनने लेटर लेखा रहा है वो हमेसा के लिए मुंबई आ गए तो जो पहला वाला एक्स्पियंस था जिसमें वो दो दिन तक बाग में रहे और एक जो पार्शी की ध्रमचला थी उसमें नाम बदल के पार्शी की ध्रमचला चला में रहे तो पार्शी लोगों का जो समुदाय था वो लठ लेकर आ गया और लठ लेके उन्होंने कहा कि तुम हिंदू हो तुम अचूत हो और तुम यहां से निकलो तुमने हमारी जो ध्रम सला है वो अपपत कर दी है और वहां से उनको सामाल उनका फैंका गया सामाल लेके वो इस्टेसन पे गए और जहां वो मुंबै की गाड़ी के लिए अंतिया करे थे उस गाड़ी में चार घंटे का अंतियार था इसलिए वो चार घंटे तक एक वहां कमाटी करके पार्क था उस पार्क में रहे जिसका नाम आज की डेट में सिया जी पार्क है और एक निग्रोध बख्ष के नीचे बट बख्ष के नीचे वहां वो बैठे और उन्हों ने चिन्तन शुद करने के बाद उन्हों ने ये पाया अगर उसको सम्मान नहीं है तो ये बात इसपश्ट हो जाती है कि जो छुआ छूत है या जो लोग ये कहते हैं कि ये लोग अचूत जो लोग हैं वो गंदे रहते हैं या पड़े लिखे नहीं है या उनमें समझदारी नहीं है इसलिए हम उनसे घ्रणा करते हैं ये बात निराधार है जूट है घ्रणा उनके मन में बसी हुई है आप अच्छा कपड़ा पहले अच्छी नौकरी कर लें क्योंकि मैं सबसे अच्छी नौकरी के बावजूद भी मेरे को मेरा चप्रासी पानी तक नहीं देता मैं पूरे दिन प्यासा बैठा रहता हूँ फाइलें नहीं देता फाइलें फैक के मारता है मेरे आने जाने पे दरी उठाली जाती है मेरे से कोई आँख नहीं मलाता है मेरे कोई इस पर्स करने को दूर दूर तक भी त्यार नहीं है और उन्होंने राज सासन को भी नहीं माना इसलिए ये एसास उन्हें हुआ कि जाती का जो जहर है मन से है और वो इतना घहरा है कि जो नरेस है अगर राज नरेस राजा भी अगर इसको चाहे कि खतम कर दे तो अभी ये नहीं होगा अब मैं इस जाती का समूल नाष्ट करूँगा अब मैं इसको नष्ट करूँगा और इसको खतम करूँगा ऐसा मैं संकल्प करता हूँ ये संकल्प उन्होंने वहां लिया इस संकल्प को बावा साब का सबसे बड़ा संकल्प माला जाता है क्योंकि बाबा साब के पहले जो गुरू है उन्होंने भी बहुत संकल्प किये है सबसे बड़ा जो संकल्प है वो भगवान बुद्ध का है भगवान बुद्ध ने जब ग्यान प्राप्त किया ग्यान प्राप्त करते समय उन्होंने जो कटनाई आई तब उन्होंने एक संकल्प किया जिसको अधित्ठान बोलते हैं उन्होंने अधित्ठान किया कि मैं जब तक यहां से नहीं हिलूँगा जब तक यहां से नहीं उठूँगा जब तक कि मैं सम्यक सम ग्यान को प्राप्त नहीं कर लेता चाहे मेरी खाल सुकर जाए चाहे मैं मर जाओं चाहे मेरी हड़ियां बाहर जाए निकल के मगर मैं ग्यान प्राप्त करूँगा और ऐसा अधिठान करके उन्होंने ग्यान को प्राप्त किया उसके बाद समराट असोक ने एक अधिठान किया उन्होंने कहा कि आज के बाद मैं राज करने के लिए राज काज के लिए हत्यार नहीं उठाऊंगा मैं करोना सील समाधी से राज करूंगा और उन्होंने ये जो अधिठान किया जो संकल्प किया उस संकल्प से उनका राज आ इरान से लेके और बर्मा तक थी और जैसे ही पंचसील भारत से गया और जैसे ही करोणा का मैतरी का राज गया समता का गया वैसे ही भारत सुकुरता चला गया चोटा होता चला गया डेवाइडिया और इसके टुकुरे होते चले गए उसके बाद जो किया उनके गुरू डॉक जाती है और वहाँ उनको सूद्र क्या क्या गया उनको लात मारके वहाँ से निकाला गया उनके कप्रे फाड़े गए तो वो सिवाजी महराज जो उनके वंसस थे वहाँ जाके उन्होंने ये संकल्प लिया कि मैं आज के बाद ये जो विद्धा हमारी चली गई है ये जो एजूकेसिन चली गई है जिसकी वैसे हम सूद्र बने है वो एजूकेसिन मैं बापिस लाओंगा उन्होंने अपनी पत्नी पढ़ाई महिलाओं के लिए बालिकाओं के लिए स्कूल जो बंद थे वो खोले और सब को उन्होंने सिक्छा पढ़ाई उसके बाद बावा साथ का संकल पाता है जो विस्विक क्याता है क्योंकि बावा साथ का संकल पिस नहीं है बहुत बड़ा है क्योंकि उन्हों के पास में अभाब था और उसके बाद जो मानने वर काशिराम साथ है उन्होंने संकल किया कि आज के बाद मैं ना घर जाओंगा ना किसी मरे में जाओंगा ना किसी दावत में जाओंगा और मैं पूरा जीवन बावा सावंबेट कर और जो जो तीवा फुल हैं उनके रास्ते बेचलता हुआ इस जो मिशन है ये जो हमारा जाती उनमुलन सिध्धान्त है इसको आगे करते हुए मैं से खतम करूँगा और दुनिया में समानता स्थापित करूँगा तो ऐसे प्रण जो हुए जितने भी उनको बुद्ध की भासा में अधिठान बोलते हैं पाली भासा में पुरानी भासा में अधिठान बोलते हैं इसलिए इसको विस्व अधिठान दिवसो बोला जाता है, वर्ड रिजूलूशन डे बोला जाता है, क्योंकि बावा साव अम्बेटकर का जो अधिठान है, वो सबसे बड़ा इसलिए माना जाता है, कि बावा साव अम्बेटकर के पास में कुछ था ही नहीं, ना रोटी खाने के पैसे थे ना कपड़े थे, उनके बच्चे अब हमें मर गए, उनको आने जाने के पैसे नहीं होते थे, आंदूलन के लिए उने जगे-जगे मिटिंग करके पैसे इखटे करने पड़ते थे और उनके दुस्वन सारे थे और फिर भी वो इतना चीप किया है कि उन्होंने एक ऐसा समिधाल लिखा जो पूरी दुनिया मानती है इसलिए इसको विस्व अधित्थान दिवसो बोला जाता है और ये क्योंकि बहुत सारे लोग जो संकल्ब लेते हैं वो नेजी संकल्ब होते हैं स्वार्थी संकल्ब होते हैं मेरे मैं धन बहुत कमाओं मैं नौकरी बहुत करूँ या मेरा ये काम सिद्ध हो जाए मैं संकल्ब करता हूँ बहुत बाडाई हुई है अमबेड करवादी बुद्ध्ध जोतेवा फ KIR फूले के आंदोलन के जो लोग है वो दे बाइडे बहुत संकलप कर रहे है कोई दरी बिछाने का संकलप करता है कोई सभाओ में जाने का संकलप करता है कोई अपना बचा हुआ सेज़ जीवन मेट करवादी फूले आज दोलंगी सिक्षाओं को बढ़ाने में करता है कोई सब को इखटा करने में करता है और ये पूरे भारत में एक चारो तरफ जगे जगे संकल्प की बाड़ा रखी है ये संकल्प दिवस बहुत महत पूर है आप भी आज के दिन कोई संकल्प कीजिए जैसे हमारे महापुर्सों ने जैसे गौतम बुद्ध ने किया जैसे सम्राटा सोख ने किया जैसे बावा साव अमेट करने किया जैसे जोतिवा फूले ने किया जैसे मानेवर काशिराम जी ने किया वैसे ही छोटे मुटे जितने भी संकल्ब हमारे होते हैं वो सबी अच्छे हैं धन्यवाद